जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से हम सभी लहसुन के लावकारी प्रयोगों के बारे में लहसुन हर घर में उपलब्ध होती है लेकिन ये कमाल के उश्चद है आपको बहुत सारे परिशानियों से बचा करके रखती है और बड़ी बिमारियों से दूर रखती है आईए इस के लिए बहतर है लहसुन जी हां इसको कैसे इस्तेमाल करना है तो इस मिश्रण को खाईए जी हां लहसुन और शहद के मिश्रण का सेवन कीजिए हर्दय तक जाने वाली धमनियों में जमावसा निकाल देता है ये जिससे खून का प्रवाठीक प्रकार से होने लग जाता है और हर्दय तक ब्लड आसानी से पहुँच पाता है इससे हर्दय की सुरक्षा होती है और आपको हार्ट अटेक नहीं आएगा यानि कि हार्ट अटेक जैसी बिमारी आपसे दूर रहेगी इसके अलावा अगर गले में खराश है तो इस मिश्रण को लेने से गले का संक्रमण दूर होता है क्योंकि इसमें इंटे-इंफलामेंटरिक गुन होते हैं यहां गले की खराश को दूर करके सूजन को कम कर देता है इसलिए बहुत लापकारी है इसके अलावा यह डाइरिया से आपको बचाता है जीहां अगर किसी को डाइरिया हो रहा हो तो उसे इसका मिश् यानि कि लहसुन के और शहद के मिश्रन को आप चाहें तो लहसुन को पीस करके शहद में मिक्स कर सकते हैं वैसे भी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं इससे उसका पाचन तंतर दुरुस्त हो जाएगा और पीट को जो संक्रमित करने वाले जिवानों है सब नश्ट हो लहसुन और शहद सर्दी जुकाम से रहत दिलाएगा यानि कि यह जो सर्दियों कम उसम चल रहा है इसमें बहुत अच्छी और शर्दी के रूप में आपके लिए कार्य करेगा बिमार नहीं है तो भी इसका सेवन कीजिए आपके लिए फायदे मंद है इसको खाने से सर्दी की तकलीफ कम हो जाती है यह मिश्रण शरीर की गर्मी बनाए रखता है यानि कि सर्दियों के लिए तो यह रामबाण और शदी है इसके अलावा यह इम्मुनिटी पावर को बढ़ाता है जिहां लहसुन और शहद के मेल से घोल जो बनता है वो शक्ति बढ़ाता है आपके शरीर में और फिर यह इम्मुनिटी सिस्टम को मजबूत कर देता है इम्मुनिटी सिस्टम मजबूत होने से शरीर मौसम की मार से बच सकता है और उससे आपको जो सीजनल बिमारियां है वो नहीं होंगी यानि कि बहुत सारे लोगों को देखा होगा आपने कि मौसम जैसे ह होता है बीमार पड़ जाते हैं तो उनके लिए यह बहुत अच्छी और शदी है इसके अलावा फंगल इंफेक्शन शरीर के कई भागों पर हमला करते हैं लेकिन इंटी बैक्टीरियल गुनों से भरा हुआ यह मिश्रण बैक्टीरिया को खत्म करके शरीर को बचा लेता है य क्योंकि यह आपके लिवर को भी सुरक्षित रखता है इस मिश्रण को खाने से आपके हार्ट अटैक से बचाव होना लेकर के पेट में गैस की समस्या है तो वो भी कंट्रोल हो जाती है यानि कि पेट में गैस है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं सुबह सुबह खाली पे है बहुत सारे रोगों से आपको बचा करके रखेगी यहां तक की कैंसर जैसी घातक बीमारी से दूर रखेगी अगर कैंसर से पुनता बचना चाहते हैं तो आप महीने में दो दिन फास्ट जरूर कीजिए आपके कैंसर होने के चांसे वैसे ही 90 परसेंट तक कम हो जाएंग अगर महीने में दू दिन आप फास्ट करते हैं तो कैंसर नहीं होगा तो यह आज की जानकारी रही आप सभी के लिए स्वास्ते से रिलेटेड ऐसी ही नौलेजफूल वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन कौन कर लें ताकि नई वीडियोज आप सभी को सबसे पहले मिले लाइक कीजी वीडियो पसंद आया तो शेर कीजे उन लोकों के साथ जिनको इसकी जरूरत है और कमेंट कीजे आपके मन में कोई सिहत संबंधी सवाल हैं तो हमाने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप स कार दूस तो